एनटीए के द्वारा ntet 2024 का notification रिलीज किया गया है। तो जो भी aspirants Indian system of medicine and homeopathy के अंतर्गत जितनी भी स्ट्रीम्स आ रही हैं, जितने भी डिसिप्लिन्स आ रहे हैं, चाहे वो आयुर्वेदा के हों, वो यूनानी के हों या सिद्धा के हों, इन सबके अंतर्गत अगर आप अपने आप को फ्यूचर असिस्टेंट प्रोफेसर्स के रूप में देख रहे हैं तो आपको ntet की परीक्षा क्वालिफाई करनी पड़ेगी, जो एक एलिजिबिलिटी एग्जामिनेशन रहेगा इन सारी ही फील्ड्स के अंदर फ्यूचर में असिस्टेंट प्रोफेसर्स के बनने के लिए। इसकी notification रिलीज करी गई है एनटीए के द्वारा, which is national testing agency, जो कि UGC NET कंडक्ट करता है सोशल साइंसेस के एस्पिरेंट्स के लिए, सीएसआईआर नेट कंडक्ट करता है साइंस के एस्पिरेंट्स के लिए। अब ये आपकी जो है ntet की notification भी रिलीज करी गई है एनटीए के द्वारा। 24 सितंबर से एप्लीकेशन फॉर्म्स अवेलेबल हो चुके हैं इनकी वेबसाइट के ऊपर। लास्ट डेट 14 अक्टूबर की है 11:50 पे, जिसके बाद आपको फीस भरने के लिए आखिरी तिथि दे के रखी है 15 अक्टूबर की। एप्लीकेशन फॉर्म में अगर कोई गड़बड़ी हो जाती है तो 16 और 17 अक्टूबर को आप उस गड़बड़ी को करेक्ट भी कर सकते हैं। साथ ही साथ अभी तक एग्जामिनेशन की कोई डेट तो इन्होंने नहीं दी है, लेकिन ये ज़रूर बताया है कि ये एग्जामिनेशन ऑनलाइन मोड में होगा, यानी सीबीटी मोड में ये एग्जामिनेशन होगा, एमसीक्यू बेस्ड एग्जामिनेशन होगा। 120 मिनट यानी 2 घंटे का ये एग्जामिनेशन ntet का कंडक्ट किया जाएगा। अब इस एग्जामिनेशन की जो वेबसाइट है वो इन्होंने अपडेट करी है, जो कि है N T A dot A C dot in slash N T E T. तो इस वेबसाइट के ऊपर जाकर के आप अप्लाई कर सकते हैं इस एग्जामिनेशन के लिए, अगर ये आपकी फील्ड है तो। और अगर कोई प्रॉब्लम आपको आती है किसी भी चीज़ से रिलेटेड कि आपको कुछ पूछना है तो हेल्प डेस्क का नंबर दे के रखा हुआ है, यहाँ पे एनटीए का हेल्प डेस्क नंबर है, और साथ ही साथ उनकी जो है ईमेल आईडी भी प्रोवाइड करके रखी हुई है। तो जो भी एस्पिरेंट्स इन फील्ड्स के अंदर असिस्टेंट प्रोफेसर्स के रूप में अपने आप को देखना चाहते हैं वो ntet के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरीके की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल UGC NET Adda247 को सब्सक्राइब कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको बेनिफिशियल लगा हो और इसी तरीके की और notification या अपडेट्स के लिए हमारे चैनल UGC NET Adda247 को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। So will see you guys again in the next session. Till then take care, bye bye everyone.